अस्सलाम वालेकुम, welcome to the channel parholearntogether. I am Dr Muhammad Tariq Shamim और आज मैं आपको पढ़ाऊँगा अबाउट द Homeostasis. ठीक है, बेसिकली uh, ये मैं आपको सारे लेक्चर्स बताऊंगा। ठीक है, वन चैप्टर वन से लेकर के जितने भी चैप्टर हैं सारे चैप्टर मैं कवर करूंगा। ठीक है, तो सबसे पहले जो है हम हमारा चैप्टर वन है उसका सबसे पहला जो टॉपिक है वो है Homeostasis. ठीक है, सबसे पहले आपको ये बताना है कि Homeostasis होता क्या है और क्यों ये ज़रूरी है। ठीक है, तो वर्ड Homeostasis सबसे पहले जिस साइंटिस्ट ने इन्वेंट किया था वो थे वॉल्टर बी कैनन। ठीक है, ये इनकी डेट ऑफ बर्थ है और एटीन सेवेंटी वन से लेकर के नाइनटीन फोर्टी फाइव तक जो है ये रहे थे। ठीक है, अच्छा अच्छा Homeostasis बेसिकली क्या होता है कि Homeostasis जो है वो दो वर्ड का कॉम्बिनेशन है। ठीक है, आ, एक मिनट, होम्यो, ठीक है, और स्टेसिस। होम्यो के मतलब होता है सेम और या सिमिलर। ठीक है, और स्टेसिस का मतलब होता है कोई भी चीज़ को रखना या आ, कोई भी चीज़ एक जगह अगर जमी हुई रहती है कॉल्ड स्टेसिस। ठीक है, लेकिन यहाँ पर सेम रखेंगे, यहाँ पर जो मीनिंग रखेंगे वो रखेंगे स्टेसिस यानी रखना, Homeostasis यानी सेम रखना। ठीक है, सेम रखना, क्या चीज़ सेम रखना? तो डेफिनेशन बेसिकली क्या होती है, a self regulatory process by which a living organism can maintain internal stability by adjusting ex-, uh, changing external environment। ठीक है, मतलब क्या है कि हमारी बॉडी के अंदर डिफरेंट किस्म के प्रोसेसेस हो रहे होते हैं। ठीक है, हमारे बॉडी के अंदर जो है वो, uh, every time thousand of the reactions हो रहे होते हैं, लेकिन हमारे बॉडी का जो पीएच है, हमारे बॉडी का जो temperature है वो हमेशा जो है वो फिक्स रहता है या मेंटेन रहता है, एक रेंज में रहता है। ठीक है, फॉर एग्जांपल हमारी बॉडी का जो temperature है वो हम सबको पता है कि हमारी बॉडी का temperature क्या है, थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। ठीक है, अगर फ़ारेनहाइट में करें तो ये हो जाता है आपके पास thirty eight point, six degree Fahrenheit. ठीक है, आप थर्मोमीटर लें, ठीक है, और इसको अपने, अ, अंडर आर्म लगाएं, ठीक है, या तो फिर सब लिंगुअल या ज़ुबान के नीचे रखें, तो आपको temperature क्या मिलेगा, वो temperature आपको ये मिलेगा। ठीक है, डिग्री फ़ारेनहाइट में होता है हमारा जो, अ, थर्मोमीटर है। ठीक है, उसके अलावा अगर केल्विन स्केल में देखेंगे तो थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस जो है ये हमारे बॉडी का temperature है। उसी तरह हमारे बॉडी का जो है वो, अ, पीएच अगर बोलें, ब्लड का जो पीएच है वो बेसिकली क्या होता है, सेवन पॉइंट थ्री फाइव से लेके सेवन पॉइंट फोर फाइव, इसी रेंज के अंदर पीएच जो है वो मेरा, मेरा पीएच जो मेरे ब्लड का जो पीएच अगर मैं देखूंगा अभी तो वो सेम इसी रेंज के अंदर आ रहा होगा और आपका जो ब्लड पीएच है वो भी सेम क्या होगा, इसी रेंज में आ रहा होगा। अच्छा, ये सारी चीज़ें क्यों ज़रूरी है, temperature फिक्स रहना और आपके जो है ब्लड के पीएच जो है वो इसी रेंज में रहना, नॉर्मल रेंज में रहना। इसी तरह हमारे बॉडी के अंदर जो फ्लूइड है, वाटर है, उसकी भी एक क्वांटिटी रहना, ब्लड जो है वो आपके फाइव लीटर तक ब्लड है आपके बॉडी के अंदर। ठीक है, लेस एंड मोर फाइव 5.5 इसी इसी रेंज में जो है लीटर में आपके ब्लड के आपके आपके बॉडी के अंदर भी ब्लड इतना ही होगा सेम हमारे मेरे अंदर भी इतना ही है। तो ये सारी चीज़ें इसलिए मेंटेन रहना ज़रूरी है क्योंकि ये सारी चीज़ें जब एक मेंटेन और ये ऑप्टिमम लेवल पे रहती है तो हमारी बॉडी के अंदर डिफरेंट एंजाइमेटिक रिएक्शन नॉर्मल तरीके से हो सकते हैं, ठीक है। अगर ये चीज़ें नॉर्मल नहीं रहे, किसी भी वजह से चेंज हो और बॉडी के अंदर कोई सिस्टम मौजूद नहीं हो जो इसको नॉर्मलाइज करे तो अल्टीमेटली क्या हो जाएगा? अल्टीमेटली हो जाएगा कि बॉडी के जो एंजाइमेटिक रिएक्शंस हैं, ठीक है ना, उतने प्रोसेसेस हो रहा है, रिस्पायरेशन का प्रोसेस, हम सांस ले रहे हैं, ठीक है, डाइजेशन हो रही है, डिफरेंट प्रोसेस हो रहा है, डिफरेंट हार्मोन रिलीज हो रहे हैं एंजाइम, तो वो सब सीज हो जाएगा, ठीक है। आपने केमिस्ट्री में बेसिकली पढ़ा होगा कि जितने भी एंजाइमेटिक रिएक्शंस हैं, ठीक है, जो बॉडी में जो एंजाइमेटिक रिएक्शन है वो हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, ठीक है, डिस्ट्रॉय हो जाते हैं एंजाइम्स, ठीक है। और जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे क्या हो जाता है, सीज हो जाता है। और नॉर्मल बॉडी temperature कितना है हमारे पास, थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस, ठीक है, सेल्सियस में देते हैं यूजुअली। तो ये जो वैल्यू मैं आपको बता रहा हूँ, ये वैल्यू आपको याद रखना है, ठीक है। ये वैल्यू सिर्फ ये इस टॉपिक या चैप्टर तक नहीं लिमिटेड है, ये बेसिकली जब आप एम कैट देने के लिए जाओगे, ठीक है, और एम डी कैट दोगे तो अल्टीमेटली ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल करेगा। तो ये चीज़ें आपको फिंगर टिप पर होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, कहने की बात ये थी कि मैंने बताया था कि आपकी बॉडी जो है वो उसका जो इन्वायरमेंट है, जो पीएच है, temperature है और वॉल्यूम है, इन सबको मेंटेन रखना, इसको सेम रखना, ठीक है, that is called homeostasis. क्या कहलाता है? Homeostasis. अच्छा, अब क्या हो सकता है कि ये चीज़ें चेंज कैसे हो सकती हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल, मैं अगर इस रूम का temperature जो है वो अभी आ, मैं thirty four या थर्टी सिक्स डिग्री सेंटीग्रेड है, ठीक है, यूजुअली थर्टी टू डिग्री होता है, तो thirty four to thirty three thirty six degree Celsius है, ठीक है। और हमारे बॉडी का temperature क्या है, थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। लेकिन अब इस टेम्परे हमारी बॉडी का जो temperature है वो एक मेंटेन चल रहा है, ठीक है। अगर मैं इस रूम का temperature और बढ़ा देता हूँ, ठीक है, फॉर एग्जांपल गर्मी हो जाती है, ठीक है ना, फॉर एग्जांपल समर में क्या होता है कि temperature जो है बाहर का जो temperature है, ठीक है, वो बेसिकली फोर्टी तक, फोर्टी फाइव तक या इससे भी ज़्यादा चले जाता है, ठीक है। तो जब temperature आपकी एक्सटर्नल environment का बढ़ता है, ठीक है, तो अल्टीमेटली क्या होगा कि जो भी चीज़ें होगी वो सब हीट अप होना शुरू हो जाएगी। लाइक फॉर एग्जांपल आप इससे ये इस मार्कर को गर्मी में आप देखा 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 होगा आपने, ये गर्मी में ये मार्कर जो है अगर ये रखा हुआ है, ठीक है, तो ये अल्टीमेटली हीट अप हो जाता है, ये गर्म हो जाता है, ठीक है। क्यों गर्म हो जाता है? क्योंकि जो एक्सटर्नल environment का temperature होता है वो हीट जो है वो ये भी एब्जॉर्ब करता है, ठीक है ना, और अल्टीमेटली इसका temperature भी रेज हो जाता है, ठीक है। लेकिन मैंने आपको बताया है कि हमारे बॉडी के अंदर मेंटेन रखना ज़रूरी है temperature thirty seven degree Celsius ये रखना ज़रूरी है, ठीक है ना। इससे अगर बढ़ेगा ये thirty eight, forty, fifty, forty, forty five तक चला जाएगा डिग्री सेल्सियस, तो हमारे लिए बहुत मसला हो जाएगा। तो अब बाहर का temperature फोर्टी फाइव तक हो गया गर्मी में और हमारी बॉडी का temperature thirty degree, thirty seven point, thirty seven degree Celsius तक मेंटेन कैसे रहे, ठीक है। तो इसके लिए हमारी बॉडी के अंदर डिफरेंट किस्म के मैकेनिज्म मौजूद होते हैं, ठीक है, डिफरेंट किस्म की रिएक्शंस होते हैं। मैं ये बता सकता हूँ कि फॉर एग्जांपल जैसे हीट अप होता है तो अल्टीमेटली क्या होता है कि आपके ब्रेन उसको सेंस करता है, ठीक है, और ब्रेन जो है वो स्वेटिंग प्रोसेस जो है वो इनिशिएट कर देता है, ठीक है। तो इससे अल्टीमेटली क्या होता है कि आपकी जो हीट अप हुई हुई है बॉडी, ठीक है ना, वहाँ पर जो है जब स्वेट आता है, स्किन पे स्वेट आता है तो हीट जो है वो एवापोरेट होती है, अ, जो स्वेट है वो एवापोरेट हो जाती है और कूलिंग इफेक्ट होता है, ठीक है। तो ये सारे temperature को मेंटेन करने के लिए अल्लाह ताला ने हमारी हमारे बॉडी के अंदर डिफरेंट मैकेनिज्म रखा है, ठीक है। तो वो सारे मैकेनिज्म जो है वो, आ, वो उसके बारे उसके बारे में जो पढ़ते हैं, ठीक है ना, वो हम किस में पढ़ेंगे, Homeostasis के अंदर पढ़ेंगे। डेफिनेशन देखें, अ सेल्फ रेगुलेटरी प्रोसेस, ठीक है ना, खुद ब खुद रेगुलेट हो रहा है। हमारी बॉडी के अंदर डिफरेंट किस्म के सेट हुए हुए प्रोग्राम हैं, ठीक है, केमिकल रिएक्शंस वगैरह और जितने सेंसर वगैरह, कंट्रोल सेंटर, ब्रेन वगैरह सारे इतने मॉडिफाइड हुए हुए, तो वो खुद ही रेगुलेट करता है। A self regulatory process by which a living organism, ठीक है, कोई भी जानदार can maintain a internal stability. अंदर की जो स्टेबिलिटी है, जो temperature हो गया, पीएच हो गया और वॉल्यूम्स हो गए, फ्लूइड हो गए, सबको जो है वो मेंटेन करे एक नॉर्मल रेंज में, that is called homeostasis while adjusting changing external environment, ठीक है। जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में जो चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है, उसके अकॉर्डिंगली बॉडी के अंदर कुछ चेंजेस होंगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं आपको temperature की एग्जांपल बताता हूँ, ठीक है। Temperature में बेसिकली क्या होता है कि आपने कोई स्टिमुलस हुआ, हीट आया, ठीक है, तो हीट जो है आपके स्किन जो है उसको डिटेक्ट करेगा, ठीक है। स्किन के डिटेक्ट किया, डिटेक्ट करने के बाद फिर ये सिग्नल किसको भेजेगा, अल्टीमेटली आपके ब्रेन को भेजेगा। ब्रेन क्या है, सेंस करेगा, ठीक है, ब्रेन सेंस करेगा भाई बाहर का temperature जो है वो रेस हो गया। अब बाहर का temperature रेस हो गया तो अब इसको कम करना है, तो अल्टीमेटली क्या करेगा ब्रेन जो है, ये आपका कंट्रोल सेंटर ब्रेन एक सिग्नल भेजेगा इफेक्टर ऑर्गन को, ठीक है। इफेक्टर ऑर्गन क्या है आपके पास, स्किन है, ठीक है। फॉर एग्जांपल हीट अप हुआ, ठीक है, फॉर स्किन जो है आपकी हीट अप हुई, ये सेंस, ये कहाँ गया, सिग्नल कहाँ गई, ये आपके ब्रेन ने इसको सेंस किया, ठीक है। ब्रेन में आपका पार्ट होता है हाइपो हाइपोथैलेमस मौजूद होता है, ठीक है, वो उसके अंदर डिफरेंट सेंटर्स मौजूद होते हैं, इसके डिटेल में हम बाद में जाएंगे, लेकिन वो सेंटर्स मौजूद होते हैं। वो सेंटर क्या करेगा, बेसिकली डिटेक्ट करेगा कि हाँ यहाँ का temperature जो है वो रेस हो गया, ठीक है। तो अब जो है temperature रेस हुआ, ब्लड का temperature जो है वो बढ़ गया, क्योंकि हीट आया, हीट जो है एब्जॉर्ब हुआ ब्लड के अंदर, जाके ब्रेन को सिग्नल पहुंचा, ठीक है, हीट हीट आया, हीट एब्जॉर्ब हुआ, ठीक है, और उसके बाद फिर ब्रेन ने इसको सेंस किया, ब्रेन ने जो है ब्रेन का जो हिप हाइपोथैलेमस मौजूद है, ठीक है, ब्रेन के अंदर जो एक सेंटर मौजूद है हीट के लिए, जो सेंटर वो हाइपोथैलेमस है, ठीक है, तो वो जो है सिग्नल भेजेगा इफेक्टर ऑर्गन को, ठीक है, आपके स्किन को दोबारा सिग्नल भेजेगा कि भाई यहाँ पर जो मौजूद, यहाँ पर जो बेसिकली स्वेट ग्लैंड मौजूद है वो ओपन हो जाए, ठीक है, ये हो गया sweat gland open. Sweat gland open होगा तो अल्टीमेटली क्या होगा कि स्वेट जो है यानी कि जो फ्लूइड है वो जो है आपके स्किन के ऊपर आ जाएगी। जैसे ही स्किन के ऊपर आएगी और फिर एवापोरेट होगा, आपको पता है कि वाटर जब भी एवापोरेट होता है तो कूलिंग इफेक्ट करता है, तो अल्टीमेटली कूलिंग इफेक्ट होगा। जब कूलिंग इफेक्ट होगा तो फिर temperature जो है वो मेंटेन हो जाएगा। यहाँ से हीट अप हो रहा था, ठीक है, temperature की वजह से, रेस होने की वजह से सेंस किया, ठीक है, कंट्रोल सेंटर ने जो है, कंट्रोल सेंटर क्या है, ब्रेन है, कंट्रोल सेंटर ने सिग्नल भेजा इफेक्टर ऑर्गन को, ठीक है, इफेक्टर ऑर्गन यहाँ पर क्या हो गया, हमारा स्किन, उसने क्या किया कि अल्टीमेटली जो स्वेट ग्लैंड्स हैं उनको जो है ओपन अप कर दिया और स्वेटिंग होना शुरू हो गई। इसके वजह से क्या हुआ, आपका temperature जो है वो लो डाउन हो गया। तो ये सारा जो प्रोसेस है, इसी तरह पीएच का भी होता है, इसी तरह वॉल्यूम का भी होता है। तो इसको मेंटेन, इसके ये हुआ क्या, देखिए यहाँ पे जो लाइन लिखी हुई है while adjusting changing external environment, ठीक है, यानी adjusting while adjusting changing external environment, जो भी एक्सटर्नल एनवायरनमेंट जिस किस्म का भी चेंजेस हो उसके अकॉर्डिंगली जो है वो आ, अपने आप को जो है वो चेंजेस चेंजेस आई, ठीक है, बॉडी के अंदर जो है उसके अकॉर्डिंगली चेंजेस आई, ठीक है, अल्टीमेटली स्वेट ग्लैंड जो है वो ओपन अप हो गया। अब इसी तरह मैं ये बोल दूँ कि अगर कोई सर्दी है, ठीक है, सर्दी में क्या होता है, जब भी सर्दी आपको ठंड लगती है तो आपको शिवरिंग स्टार्ट हो जाती है। शिवरिंग का क्या मकसद है, जब यहाँ का temperature जो है वो लो हो गया, एटीन डिग्री सेल्सियस हो गया रूम का temperature, ठीक है, सर्दियों में, ठीक है, तो अब क्या होगा कि आपके जो स्किन है उसका temperature भी जो है वो क्या हो जाएगा, लो की तरफ आना शुरू हो जाएगा, ठीक है, ब्लड का temperature भी लो डाउन होना शुरू हो जाएगा। अब इसको वापस जो है ऊपर की तरफ लाना है, ठीक है, तो क्या होगा कि ब्रेन जो है फ़ौरन इसको सेंस करेगा भाई temperature लो हो गया भाई, एटीन डिग्री सेल्सियस हो गया। अब जो है इसने कंट्रोल सेंटर जो आपका हाइपोथैलेमस है वो स्टिमुलेट हुआ, ठीक है, उसने क्या किया, सिग्नल भेजा इफेक्टर ऑर्गन को, यानी स्किन को भेजा और स्किन और मसल्स को भेजा, ठीक है। इफेक्टर ऑर्गन यहाँ पर क्या होगा सर्दियों में, मसल और स्किन, और मसल जो है वो बेसिकली क्या करेंगे, उसमें उसमें जो है कॉन्ट्रैक्शन होना शुरू हो जाएगी और आपकी जो स्किन पे मौजूद होते हैं पाइलो एरेक्टर मसल्स मौजूद होते हैं, ठीक है, जो कि आपके रुअंटे जो है वो खड़ा होना शुरू हो जाते हैं। तो अल्टीमेटली इसका क्या फ़ायदा हो रहा है, इसका फ़ायदा ये हो रहा है कि हीट जनरेट हो रही है और हीट कंजर्व हो रही है जो बॉडी के अंदर मौजूद है, हीट बाहर नहीं निकल पाएगी, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या होगा, temperature जो है मेंटेन होना शुरू हो जाएगा। तो ये जो चीज़ें हैं ना वो आपके जो है Homeostasis इसको मेंटेन करता है, कराता है, ठीक है। अच्छा, अब जो Homeostasis है इसमें दो चीज़ें आ जाती हैं, Negative Feedback और Positive Feedback, ठीक है। मैंने आपको बता तो दिया कि temperature मेंटेन करना वो करना, लेकिन इसको किस तरह से मेंटेन करें, किस तरह से सारी चीज़ों करें, ठीक है। इसके लिए हमारे बॉडी के अंदर जो है दो किस्म के जो है वो बेसिकली Feedback Mechanism है, Negative Feedback, Positive Feedback. अरे Negative Feedback को समझने के लिए सबसे अहम है आप ये समझें, मैंने यहाँ एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश की है कि फॉर एग्जांपल ये मैंने एक फ्लेम बनाया है, ठीक है, ये फ्लेम है, ठीक है, और फायर, ठीक है ना, फ्लेम है, और ये जो है यहाँ से गैस आ रही है, ठीक है। इस फ्लेम की जो आ, जो एक लेंथ है वो यहाँ तक है, ठीक है, और हमें इतना ही चाहिए, इतना ही मेंटेन रखना है, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर जो है वो पेट्रोल डाल देता हूँ, ठीक है, पेट्रोल डाल दिया, पेट्रोल डाल दिया तो पेट्रोल डालने की वजह से क्या होगा, हम्म, पेट्रोल को मैं स-, अ, सिंपल सा लिख देता हूँ पी, ठीक है, पेट्रोल, पेट्रोल जो है वो यहाँ डालूंगा तो अल्टीमेटली एक्सटर्नल, ये आपका इंटरनल हो गया, इंटरनल है, ये आपका क्या हो गया, एक्सटर्नल हो गया, या आउट हो गया। ठीक। अब एक्सटर्नली क्या हुआ कि पेट्रोल आ गया इसमें, ठीक है, मैंने ऊपर से कोई किसी वजह से जो है इसमें पेट्रोल चला गया, ठीक है, पेट्रोल जाएगा तो अल्टीमेटली क्या होगा, ये फ्लेम जो है वो इंक्रीज हो जाएगा, हो जाएगा ना। अल्टीमेटली जो ये फ्लेम है, तो आपको पता है कि पेट्रोल जाएगा तो आग जो है वो भड़क जाएगी। अब ये लेवल जो है वो यहाँ तक आ गया, ठीक है, ये फ्लेम का जो लेवल है वो यहाँ तक आ गया। देखिए हमें चाहिए कितना था, इतना चाहिए था। तो अल्टीमेटली क्या होगा, अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम क्या कर सकते हैं, हम ये सिंपल ये कर सकते हैं, जो गैस यहाँ पर आ रही थी इस गैस को कम कर देते हैं। जैसे ही मैं इसको गैस को कम करूँगा तो क्या हो जाएगा, गैस को कम करूँगा, ठीक है, ये गैस है, यहाँ पे गैस आ रही थी, ठीक है, ये रहा गैस, ठीक है। जैसे ही मैं इस गैस को कम कर देता हूँ तो क्या होगा, ये फ्लेम जो है जो कि पेट्रोल की वजह से बढ़ा था, अल्टीमेटली क्या हो गया, कम हो गया, ठीक है, अल्टीमेटली अपने उसी लेवल पे आ गया जो लेवल था इसका, ठीक। तो क्या हुआ, इसे क्या समझ में आता है, Negative Feedback भी सेम इसी तरह से कि किसी भी एक्सटर्नल चेंजेस के वजह से अगर आपकी बॉडी के InternalEnvironment में चेंजेस आ रही है, ठीक है, कोई भी एक्सटर्नल चेंजेस की वजह से, बाज़ दफ़ा सिर्फ एक्सटर्नल की बात नहीं करूँगा क्योंकि बाज़ दफ़ा हमारी बॉडी के जो ग्लैंड्स वगैरह हैं, ठीक है ना, वो भी ज़्यादा सिक्रीट वगैरह करना शुरू हो जाते हैं, इसके वजह से भी चेंजेस आती है, लेकिन उसकी बात, अ, हम आगे कर लेंगे। अभी समझने के लिए करें कि कोई भी एक्सटर्नल स्टिमुलस की वजह से क्या हुआ, अगर आपकी इंटरनल बॉडी इन्वायरमेंट में चेंजेस आ रही है, ठीक है, जो लेवल ये था, ये चाहिए था, इससे ज़्यादा होने लग गया, तो जो हमारे इंटरनली जो है ना, इंटरनली सिस्टम जो है वो बेसिकली क्या करेगा, कुछ ना कुछ सिस्टम ऐसा फीडबैक देगा, ठीक है ना, जिसके वजह से ये कम हो जाए, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर गैस था जिसकी वजह से जला हुआ था, ठीक है, इतना temperature, इतना फ्लेम इसका मेंटेन हो रहा था, जैसे पेट्रोल जब बढ़ने लग गया तो अल्टीमेटली क्या हुआ कि गैस जो है, गैस जो है वो क्या हुआ, कम हो गया। गैस कम होने की वजह से क्या हो गया, ये फ्लेम वापस अपनी उसी जगह पर आ गया, ठीक है। तो इंटरनली क्या हुआ कि ये गैस जो है वो कम हो गया। एक चीज़ ज़्यादा होने की वजह से, ठीक है, ए, किसी भी एक्सटर्नल स्टिमुलस की वजह से जब कोई भी चीज़ ज़्यादा हो रही है, बॉडी, ए, बॉडी के अंदर temperature कोई भी चीज़ है ज़्यादा हो रही है, फिजियोलॉजिकल रिएक्शन ज़्यादा होने लग गया, तो उस रिएक्शन को कम करने के लिए बेसिकली क्या, कोई और जो इसको इन्फ्लुएंस कर रहा है, ठीक है ना, वो कम हो जाए।
ठीक है। तो ये जो है बेसिकली एक एग्जाम्पल है। अब मैं आपको नॉर्मली ये बता दूं कि मैंने आपको स्वेटिंग की जो एग्जाम्पल दी थी, ठीक है ना, वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा आसान आसानी से समझ में आया था ना Negative Feedback का। वो बेसिकली क्या हो रहा है कि यहाँ पर क्या हुआ था आपको कि बॉडी temperature बढ़ना शुरू हुआ था क्योंकि बाहर से हीट ज़्यादा आ रही थी, ठीक है, बाहर से हीट, बॉडी का रूम का temperature बढ़ गया, इसकी वजह से बाहर से हीट जो है ज़्यादा एब्जॉर्ब हो रही है, स्किन ज़्यादा एब्जॉर्ब कर रहा था। तो अल्टीमेटली क्या है, ये सेंसर जो है इसने डिटेक्ट किया ब्रेन ने, ठीक है, ब्रेन में जो हाइपोथैलेमस है वो कंट्रोल सेंटर है, उसने सिग्नल भेजा, ठीक है ना, इफेक्टर ऑर्गन को, स्किन को, और क्या हुआ कि आपकी ये जो स्वेट ग्लैंड है वो खुल गया और इससे जो है वो क्या होना लग गया, हीट जो है वो लॉस होना शुरू हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो गैस का काम जो है ना, जो गैस का काम है वो बेसिकली कौन कर रहा है, स्वेट ग्लैंड कर रहे थे यहाँ पर, ठीक है। स्वेट ग्लैंड वही काम कर रहे थे जो गैस कर रहा था, ठीक है। यहाँ पर गैस जो है बेसिकली कम हो गई थी, यहाँ पर स्वेट ग्लैंड ओपन हो गया, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या हो रहा है, एक चीज़ के बढ़ने की वजह से दूसरा चीज़ कम हो रहा है, ठीक है, या दूसरा चीज़ बढ़ने की वजह से पहली चीज़ अगर बढ़ रही है तो दूसरी चीज़ कम हो रही है। एंड रिजल्ट क्या हो रहा है, एंड रिजल्ट जो है वो बेसिकली आपका temperature जो है वो मेंटेन हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर क्या हो रहा है, एंड रिजल्ट क्या है, आपकी बॉडी का temperature मेंटेन रखना है, ठीक है। एंड रिजल्ट क्या है कि इतना फ्लेम जो है उसको मेंटेन रखा ना, ठीक है, that is called negative feedback, ठीक है। Negative feedback एग्जाम्पल आपकी ये temperature की एग्जाम्पल हो जाती है, ठीक है। उसके अलावा Negative Feedback जो है वो अगर किसी भी वजह से बॉडी का वॉल्यूम इंक्रीज हो जाए आपकी, ठीक है, बॉडी आपके इसमें जो है वो बेसिकली सेट पॉइंट दिया हुआ है, temperature की एग्जाम्पल ही दिया हुआ है कि हिपो हाइपोथैलेमस ने एक सेट पॉइंट बनाया हुआ है कि आपका 37 डिग्री सेल्सियस तक रहना चाहिए, ठीक है। जैसे ही temperature बॉडी का रेस होना शुरू हो गया तो क्या हो गया कि इफेक्टर ऑर्गन को स्टिमुलेट किया और स्वेट ग्लैंड खुल गया, इसके वजह से क्या हुआ, हीट जो है वो लॉस होने लग गया। तो सेट पॉइंट से जैसे ही बढ़ना शुरू हो गया temperature तो उसको वापस सेट पॉइंट पे 37 डिग्री सेल्सियस पे लाने के लिए क्या हुआ कि आपका स्वेट ग्लैंड है वो ओपन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने इसकी एग्जांपल दी हुई है आपकी बुक के अंदर जो है, ठीक है। ये वैसे अगर देखें कि फ्लूइड है, अगर फॉर एग्जांपल कोई आप बहुत ज़्यादा पानी पी लेते हो, ठीक है, तो अल्टीमेटली बॉडी क्या करती है, बॉडी के यूरिन बहुत ज़्यादा पास होना शुरू हो जाता है। वो यूरिन क्यों पास हो रहा है बहुत ज़्यादा, ठीक है, यूरिन पास होने के लिए डिफरेंट किस्म के हार्मोन्स रिलीज होंगे बॉडी के अंदर, डिफरेंट किस्म के रिएक्शंस होंगे, ठीक है। तो एंड रिजल्ट में यूरिन पास आउट होकर जो निकल रहा है वो इसलिए निकल रहा है कि बॉडी का जो वॉल्यूम है ना, ब्लड का जो वॉल्यूम है वो मेंटेन है। ब्लड का वॉल्यूम जो होते हैं वो यूजुअली फाइव लीटर तक होता है, हमारा ब्लड जो है ना <coughs> फाइव टू मैक्सिमम सिक्स लीटर तक जाता है, यानी कि यूजुअली फाइव लीटर तक ही रहता है, ठीक है। तो फाइव लीटर तक मेंटेन करना, ज़्यादा से ज़्यादा वॉल्यूम हो जाएगा तो क्या होगा, उसके जो एक अगर वाटर ज़्यादा बढ़ा देंगे तो उसकी जो एक सॉल्यूट कंसंट्रेशन है, जो उसमें सॉल्ट की सोडियम पोटेशियम ब्लड के अंदर मौजूद हैं, वो जो है डाइल्यूट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो डिफरेंट चीज़ें होना शुरू हो जाएगी, तो उसको मेंटेन रखना है। तो मेंटेन के लिए क्या हो गया, यूरिन पास आउट होना शुरू हो गया, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या है, यूरिन पास आउट होना यूरिन क्या हो रहा है बेसिकली, यूरिन पास आउट हो रहा है ताकि बॉडी temperature जो है वो बॉडी फ्लूइड जो है वो मेंटेन हो सके, ठीक है ना, फाइव लीटर तक अगर हम ज़्यादा पानी पी लेते हैं, ठीक है। इसी तरह जब डिहाइड्रेशन हो जाती है, लाइक हम फास्टिंग करते हैं, ठीक है, रोज़ा रखते हैं, तो उसमें क्या होता है बेसिकली आपको जो है यूरिन बहुत कम आ रहा होता है। क्यों आ रहा होता है कि बॉडी जो है, आप जो है जब फास्टिंग कर रहे होते हो तो बॉडी के अंदर रिएक्शन तो सारी चीज़ें चल रही हैं, ठीक है, आप चल रहे हो, फिर रहे हो, केमिकल रिएक्शन वगैरह सारी चीज़ें हो रही हैं जिसमें वाटर यूज़ अप हो रहा है, लेकिन अब बॉर्डर बॉडी के अंदर जो वॉल्यूम है ब्लड का वो फाइव लीटर मेंटेन रखना है, ठीक है, हाँ फाइव लीटर मेंटेन रखना है, तो उस मेंटेन रखने के लिए क्या करना है, आपको फ्लूइड जो है उसको कंजर्व करना पड़ेगा, तो अल्टीमेटली यूरिन जो है वो कम आने लग जाता है। तो ये भी किसकी एग्जांपल हो जाएगी, ये भी आपकी Negative Feedback है। Negative Feedback अभी हम और डिटेल में पढ़ेंगे, डिफरेंट हार्मोन्स होते हैं, थायराइड हार्मोन और जितनी बॉडी के अंदर हार्मोन है उसके बेसिकली Negative Feedback की एग्जाम्पल आ सकती है, ठीक है। यूजुअली हमारे बॉडी में नाइन्टी परसेंट तक जो प्रोसेस हो रहा होता है ना, वो Negative Feedback ही जो है Homeostasis मेंटेन कर रहा होता है। अब Positive Feedback क्या है ये पढ़ते हैं हम, ठीक है। Positive Feedback ये है कि देखिए, Positive Feedback का भी काम यही है कि Homeostasis मेंटेन करना है, ठीक है, बॉडी के InternalEnvironment को मेंटेन रखना है, सेम रखना है जो है, ठीक है, ताकि सारे एंजाइमेटिक रिएक्शन और बाकी सारी चीज़ें नॉर्मल हो सके। तो फॉर एग्जांपल अगर आपको कट लग जाता है कहीं पर, ठीक है, अगर आप हाथ में जो है अगर कट लग जाता है, कट लगने के बाद क्या होगा कि ब्लीडिंग होगी, ठीक है, कट लगने के बाद क्या होगा, ब्लीडिंग होगी। ब्लीडिंग फॉर एग्जांपल ये स्किन है, अगर यहाँ कट लग जाता है तो क्या होगा, ब्लीडिंग होगी, ब्लड लॉस होगा। मैंने बताया कि हमारे बॉडी के अंदर ब्लड जो है वो कितना है, फाइव लीटर तक है। अब इसको मेंटेन करना है, ठीक है, ज़्यादा ब्लड लॉस नहीं हो जाए। अब मेंटेन करने के लिए क्या चीज़ क्या हो सकता है, बॉडी के अंदर क्या चेंजेस आ सकते हैं, एक ये हो सकता है कि आपके जो बोन मैरो है, ठीक है, वो ब्लड बनाए। हमारा ब्लड कहाँ बनता है बेसिकली, आरबीसीज वगैरह जितने ब्लड बनता है वो बोन मैरो में बनता है, ठीक है। तो बोन मैरो, बोन मैरो क्या होता है कि आपकी जो बोन्स होती हैं, लॉन्ग बोन्स होती है, फीमर हो गया, ठीक है, उसके अंदर जो अंदर के हिस्से है ना, एक मेडुलरी कैविटी होती है, उसके अंदर जो है बोन मैरो मौजूद होता है, ठीक है, वहाँ से जो है ब्लड सेल बना, आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज, ठीक है, प्लेटलेट सब बन रहे होते हैं वहाँ पर, जो हम बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन इससे क्या होता है कि हमारी बॉडी के जो ब्लड का क्वांटिटी है वो मेंटेन रहता है फाइव लीटर, ठीक है। अब बेसिकली क्या हो रहा है कि कट लगा है तो अब यहाँ से ब्लीडिंग होना शुरू हो जाएगी, ठीक है, यहाँ पर कट लग गया स्किन पे तो क्या होगी, ब्लीडिंग होना शुरू हो जाएगी, तो ये फाइव लीटर तो मेंटेन नहीं हो पाएगा। अब इसको मेंटेन करना है तो एक तो ये है कि भाई, भाई ए, आप जो है बोन मैरो जो है वो ब्लड बनाना शुरू हो जाए, ठीक है, या डिफरेंट और केमिकल रिएक्शन होना जिसके वजह से जो है ज़्यादा जो है ब्लड बनना शुरू हो जाए, एक तो ये हो गया। दूसरा क्या होना चाहिए कि यहाँ पर भाई ब्लीडिंग रोकना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर ब्लीडिंग रुक जाए किसी वजह से। तो अब ब्लीडिंग कैसे रुक सकती है? ब्लीडिंग रुकने के लिए आपको चाहिए होगा प्लेटलेट। हमारे बॉडी के अंदर मौजूद होते हैं जो हमारे ब्लड सेल्स है ना, हमारे ब्लड की बात करें तो ब्लड के अंदर दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है प्लाज्मा जो लिक्विड पार्ट है, ठीक है, और दूसरा होता है ब्लड सेल्स और ब्लड कार्पोसल्स भी बोलते हैं, ठीक है, जिसके अंदर आपके white blood cell, white blood cell और प्लेटलेट आते हैं, ठीक है। तो प्लेटलेट बेसिकली यहाँ पर आना शुरू हो जाएंगे। प्लेटलेट यहाँ पर आकर के क्या करेंगे, आके इस एरिया पे लग जाएंगे। ये जो प्लेटलेट आकर के इस एरिया पे लगेगा that is called adhesion, ठीक है, यहाँ पर प्लेटलेट लग गया। अब क्या होना चाहिए, देखिए अब मैं आपको एक नॉर्मल बात बताता हूँ कि मेरी बॉडी के अंदर अगर कुछ एक्सटर्नल कोई चीज़ आ रही है, ठीक है, फॉर एग्जांपल कोई कट लगा है, ठीक है, उसके बाद प्लेटलेट आ रहा है, तो नॉर्मली ये होना चाहिए प्लेटलेट आ करके यहाँ पर चिपक जाना, it is not a normal, ये नॉर्मल बात एक तो ब्लीडिंग रोकने के लिए नॉर्मल, लेकिन ऐसी नॉर्मली तो मेरे ऊपर स्किन पे तो कोई प्लेटलेट नहीं है ना मौजूद, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि जब एक कोई रिएक्शन हो रहा है, प्लेटलेट आके लग रहे हैं, तो मजीद और प्लेटलेट को बुलाया जा रहा है, ठीक है। यहाँ से केमिकल कुछ रिलीज होंगे, प्लेटलेट कुछ केमिकल्स मजीद केमिकल्स रिलीज करेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, मजीद और प्लेटलेट आके लगना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो that is called platelet aggregation. एक प्लेटलेट आके लगा, that is called adhesion, ठीक है। ये बेसिकली क्या होगी, आपके एंडोथेलियल लाइनिंग कहलाएगी, स्किन के अंदर जो वेजल्स हैं, ठीक है, उस पर आकर प्लेटलेट लगा, ठीक है, तो इसको हम बोलेंगे एडिशन। अब प्लेटलेट जो है मजीद और प्लेटलेट को बुलाएगा, that is called aggregation, आगे जमा होना शुरू हो जाएंगे। उसके बाद फिर क्या होगा, एक थ्रोम्बस बन जाएगा। थ्रोम्बस यानी जो एक क्लॉट जो बनता है ना, जो आपके हाथ के ऊपर कट लगता है, एक पहले तो एक थोड़ी सी एक ब्लैक कलर का वो बनता है स्कार टाइप का, ठीक है, और अल्टीमेटली जो है वो एक ब्लैक कलर का जो है वो एक प्लग बन जाता है, प्लेटलेट प्लग कह सकते हैं उसको, ठीक है। वो उसके ऊपर डिफरेंट कैसेट और डिफरेंट कोगुलेशन सारी चीज़ें और भी चीज़ें होती हैं, लेकिन सिंपल ही समझ लें कि अल्टीमेटली क्या होता है, एक खुड़ी जम जाती है, ठीक है। तो वो क्या है बेसिकली, वो एक थ्रोम्बस बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली क्या हुआ, थ्रोम्बस बन गया। एक प्लेटलेट के आने की वजह से मजीद और प्लेटलेट को बुला रहा है, ठीक है, तो that is called positive feedback. यहाँ कम नहीं हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर बॉडी का Homeostasis मेंटेन करने के लिए इस प्रोसेस को जो है और एग्जैजरेट किया गया, ठीक है। यहाँ पर एक प्लेटलेट आके जम लगा था, ठीक है, कट लगा, इसके वजह से एक प्लेटलेट आके लगा, ठीक है, ये कोई चेंजेस हुई है ना बॉडी के अंदर, कोई चेंजेस हुई, ठीक है, यहाँ प्लेटलेट आ गया तो मजीद और प्लेटलेट आकर के लगे, ठीक है, तो that is called positive, ठीक है। यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पर बेसिकली ये हो रहा था कि बॉडी temperature जैसे ही रेस हुआ था, ठीक है, तो क्या हो रहा था, आपको फौरन जो है ये इफेक्टर सेल्स खुल गए थे ताकि temperature कम हो जाए, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ, एक प्लेटलेट आकर के लगा, ठीक है, तो मजीद और प्लेटलेट को बुलाने के लिए इस प्लेटलेट ने केमिकल रिलीज करना शुरू कर दिया, ठीक है, तो मजीद और प्लेटलेट आके जमा जमना शुरू हो गए, यानी क्या हुआ, यहाँ पर पॉजिटिवली फीडबैक हो रहा है। यहाँ क्या हो रहा था, Negative Feedback हो रहा था, हल्का चेंज आया, फौरन इसको नॉर्मल करने के लिए खुल गया और temperature पहले 37 से फॉर एग्जांपल 40 तक गया था, ये फौरन जो है आपका इसने सेंस किया और अल्टीमेटली कंट्रोल सेंटर ने सेंस किया और कंट्रोल सेंटर ने सिग्नल भेजा इफेक्टर को, अल्टीमेटली स्वेट ग्लैंड खुला और हीट रिलीज हो गई, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ, नेगेटिव काम हुआ, ठीक है, हीट वापस इसको नॉर्मलाइज इस पे लाने के लिए, temperature पे लाने के लिए, या क्या हुआ, नेगेटिव नेगेटिव काम हुआ। यहाँ पर क्या हुआ बेसिकली, यहाँ पर एक प्लेटलेट आके लगा, अब इस प्लेटलेट ने मजीद और सिक्रीट करना शुरू हो गया और केमिकल्स और, और प्लेटलेट को बुलाना शुरू हो गया और प्लेटलेट्स आके लग गए, ठीक है, ये थ्रोम्बस बन गए। थ्रोम्बस है नॉर्मल तो बात नहीं है ना, हमारे बॉडी के अंदर कहाँ थ्रोम्बस जमा हुआ है, नहीं है ना, कहीं पर भी थ्रोम्बस नहीं जमा हुआ है, ठीक है। ये थ्रोम्बस जो है ये एक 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 एबनॉर्मल चीज़ है, ठीक है। लेकिन ये एबनॉर्मल चीज़ क्यों बन रही है? ये इसलिए बन रहा है ताकि आपकी बॉडी से मजीद ब्लड और लॉस ना हो, Homeostasis मेंटेन रहे, ठीक है, सेम रहे बॉडी का ब्लड, ठीक है। बॉडी का ब्लड कितना है? फाइव लीटर। अगर थोड़ा बहुत फोर पॉइंट फाइव हुआ है, ठीक है, ब्लड थोड़ा सा लॉस हुआ है, आधा लीटर समझ लें लॉस हो गया, तो अल्टीमेटली ये ये आपके जो है बोन मैरो बना लेगा, ठीक है, लेकिन मजीद और लॉस नहीं है, उसके लिए थ्रोम्बस बन गया। तो यहाँ पर जो Feedback Mechanism हो रहा है वो क्या हो रहा है? Positive feedback, यानी कोई भी चेंज आ रहा है उस चेंज को एग्रीवेट कर रहा है, उसको और बढ़ा रहा है, ठीक है, that is called positive feedback. Negative feedback में क्या हो रहा है? कोई भी चेंज हुआ रहा है उसके अपोजिट ऐसी चीज़ होने लग गई, ठीक है, तो ताकि वो चेंज वापस नॉर्मल हो जाए। गैस कम हो गया था यहाँ पर, ठीक है, गैस कम हो गया, उसकी वजह से फ्लेम जो है वो वापस नॉर्मलाइज हो गया। यहाँ पर क्या हुआ? प्लेटलेट आया, प्लेटलेट मजीद और प्लेटलेट को बुलाया ताकि पूरा एक थ्रोम्बस बन जाए। That is called positive feedback. अब Positive Feedback के जो है हमारे पास डिफरेंट एग्जाम्पल्स होती है, ठीक है। Positive Feedback के लिए हमारे पास जो है वो डिफरेंट एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ अभी। अच्छा, Positive Feedback की बात करें तो देखिए हमारे बॉडी के अंदर नाइन्टी परसेंट जो है Negative Feedback होता है, ठीक है, तो ये तो आपने याद रखना है। Positive Feedback के चंद एग्जाम्पल्स होते हैं वो आपने याद रखना है, आपके पेपर में भी काम आएगा, आप एम डी कैट करोगे वहाँ पर भी एग्जाम्पल आ सकती है, ठीक है। तो इसमें हमारे पास क्या क्या एग्जाम्पल है Positive Feedback की, ठीक है। पहले तो आपका प्लेटलेट, ये क्लॉटिंग, प्लेटलेट प्लग बोल सकता हूँ उसको, ठीक है ना, प्लेटलेट प्लग फॉर्म हो रहा है, प्लेटलेट, ठीक है, प्लग, प्लेटलेट प्लग की बात कर लें। और दूसरा क्या होता है? लेबर, ठीक है, लेबर पेन, ये याद रखना है, ठीक है, लेबर पेन, ये दो तो आपने हमेशा याद रखना है। दूसरा एक और भी होता है, एल एच सर्ज भी होता है, ये हम आगे जब आ, वो पढ़ेंगे ना, एंडोक्राइनोलॉजी पढ़ेंगे चैप्टर, ठीक है, हार्मोन्स वगैरह के चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें आपको मैं सही तरीके से बता दूंगा, इसका डिटेल अभी नहीं जा रहे। ये देख लें, ये तीन एग्जाम्पल तो आपने याद रखनी है Positive Feedback की, ठीक है। प्लेटलेट का तो मैंने आपको बता दिया कि क्यों हो रहा है और कैसे हो रहा है, ठीक है। ले, लेबर पेन में क्या होता है बेसिकली, आपने पता है कि जब आ, बेबी जो है जब फुल टर्म हो जाता है, ठीक है, और लेबर पेन मदर को स्टार्ट होती है, ठीक है, तो एक हार्मोन होता है उसको बोलते हैं हम oxytocin, oxytocin, ठीक है, ये हार्मोन होता है। ये हार्मोन रिलीज होने की वजह से क्या होता है, मदर के जो यूट्रस है ना, ठीक है ना, यूट्रस जिसके अंदर बेबी है, वो यूट्रस की कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो जाती है और पेशेंट को पेन होना शुरू हो जाता है, ठीक है, पेशेंट को बहुत पेन होना शुरू हो जाता है। अब होना तो ये चाहिए, पेन is not normal, ठीक है ना, पेन को कम करने के लिए कोई मैकेनिज्म होना चाहिए, बॉडी जो है कोई ऐसा मैकेनिज्म सेंसर जो है, ब्रेन जो है कोई ऐसा हार्मोन रिलीज़ करे जिसकी वजह से जो है अल्टीमेटली पेन कम हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता, यहाँ पर ब्रेन जो है वो स्टिमुलेट कर रहा है और oxytocin रिलीज, ये हार्मोन जो है ना ये जाकर के कॉन्ट्रैक्शन करवाता है यूट्रस की और, और पेन होता है फीमेल को। क्यों होता है वो? इसलिए होता है ताकि बेबी जो है वो फ़ौरन आउट हो जाए विजाइना से, ठीक है, और अल्टीमेटली जो है वो नॉर्मलाइज हो जाए। क्योंकि पता है जो फीटस होता है, बेबी होता है, वो बेसिकली क्या है, वो एज अ पैरासाइट कहलाता है, ठीक है ना। वो it is not a normal एक चीज़, ठीक है ना, हमारी बॉडी का पार्ट तो नहीं है, फीमेल की बॉडी का पार्ट तो नहीं है, वो तो कुछ वक्त के लिए बेबी की ग्रोथ के लिए वो फीमेल के अंदर है और उससे न्यूट्रिशन वगैरह ले रहा है फीमेल से, ठीक है, मदर से ले रहा है, और तो अल्टीमेटली क्या है, ये एज अ पैरासाइट काम करता है, क्योंकि मदर को जो है कुछ बेनिफिट पहुंचा नहीं रहा होता, मदर को बेसिकली क्या कर रहा होता है, उससे न्यूट्रिशन ले रहा होता है, उससे फ्लूइड ले रहा होता है, मिनरल्स ले रहा होता है, glucose ले रहा होता है, ठीक है, और वेस्ट प्रोडक्ट जो है मदर के ब्लड में जा रहा होता है through the umbilical cord, through the placenta, ठीक है, तो इस तरह जा रहा होता है। तो आ, वो ये तो आप इसको जो है जब डिलीवरी के वक्त आता है तो ये अल्टीमेटली क्या होता है, इसको हटाना होता है, इसको बॉडी बेबी को जो है वो बॉडी से निकालना होता है, ठीक है। तो इसलिए जो है जब oxytocin रिलीज होता है, ठीक है, जो कि पेन करवा रहा होता है, तो ब्रेन और oxytocin रिलीज करता है ताकि मदर पेन की वजह से जो है और कॉन्ट्रैक्शन करे और जो है फोर्स लगाए, ठीक है, और मसल जो है वो यूट्रस के और कॉन्ट्रैक्ट हो, ठीक है, मायोमेट्रियम कहलाते हैं मसल, एंडोमेट्रियम, मायोमेट्रियम, मायोमेट्रियम मसल कहलाते हैं। तो वो बेसिकली क्या करते हैं और कॉन्ट्रैक्ट हो और अल्टीमेटली जो है बेबी आउट हो जाए। तो यहाँ पर बेसिकली जो लेबर पेन होता है ना उसमें oxytocin रिलीज होता है, तो ये भी Positive Feedback की एग्जांपल है, ठीक है। और एल एच सर्ज जो है ओव्यूलेशन के वक्त आता है, जब वो हम पढ़ेंगे एंडोक्राइनोलॉजी तो फिर हम उसमें बताऊंगा, तो उसमें भी बेसिकली एल एच सर्ज बढ़ता है, इसके वजह से ओव्यूलेशन होती है, ठीक है, तो वो भी आपका क्या है Positive Feedback. तो ये दो एग्जाम्पल, ये तीनों एग्जाम्पल आपने याद रखनी है, इसमें दो एग्जाम्पल आपने कभी नहीं भूलनी, ठीक है। बाकी मोस्टली जो है वो आपका Negative Feedback ही होता है, ठीक है, जैसे temperature मेंटेन करना, फ्लूइड मेंटेन करना, ऑस्मोलैरिटी मेंटेन करना, ठीक है, ये हम आगे भी पढ़ेंगे किस तरह से ऑस्मोलैरिटी और ये सारी चीज़ें मेंटेन होती हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करने, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, ठीक है, और नेक्स्ट पार्ट पे मिलते हैं, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।